अबसकार दोस्तों एक वार्फ इसे स्वागत आपके अपने यूट्व चैनल रामेंटेक एंड बैंकिंग यूट्व चैनल में जैसा कि आपको मालूम है मैं अपने यूट्व चैनल मादम से लगाता है आपके लिए बैंकिंग अप्डेड, CSP अप्डेड या टिप्ट और एसे लेके आते रहता है जो आपके लिए बहुत ही मैतपूर्ष साभित होती है दोस्तों आज की वीडियो वाहती खास होने वाली है जैसा कि आप किसी customer का पहले से mobile number नहीं लगा हुआ है वो भी लगाना होता है तो भी लगा देते हैं और इसे अगर अपना mobile number change करना होता है तो उसे भी हम बड़ी इजली तरीके से अपने portal के द्वारा ही उसका mobile number change कर देते हैं जोसो आज की वीडियो मां बताने वाले हैं कि आप mobile number change त आपको परिशान करेगा तो mobile number लगाने से पहले आपको किस वात का ध्यान रखना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो सुरू करने से पहले अभी तक अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मेरे चनल को लेकिन उसे mobile number चेंज करने से पहले एक बात का ध्यान रखें यदि उसके account पे उसका आदाकार लिंक है जी हाँ यदि उसके account पे आदाकार लिंक है तो एक बार customer को ये चीज़ जरूर बता दे कि यदि आप अपना account पे mobile number चेंज करना चाते तो mobile number चेंज तो हो जाएगा ले अगर उसके बाद customer राजी होता है तभी उसका mobile number चेंज करें अन्था अगर आप बिना customer को बताए हुए mobile number चेंज कर दोगे और उसका customer का आदाकार हट गया वहां से तो customer बाद में आपको परिशान करेगा कि मेरा आदाकार कैसे हट गया आप मेरा आदाकार दोबारा आप अपना mobile number चेंज करवा रहे हो अपने अकाउंट पर तो आपका जो अगर अधाकार लिंक है जिससे कि आप अपना payment निकालते हो अधाकार के दोबारा APS के माद्यम से तो आप mobile चेंज करने के बाद आदाकार से payment नहीं निकाल पाओगे अधि आपको अधाकार से payment निका करें थैंक्स फोर वाच